हाय गाइस बुक्स पर चैनल पे आप सभी लोगों का स्वागत है। आज की वीडियो में आप लोगों को और एक लोन एप्लीकेशन का review दूंगा। इस एप्लीकेशन का नाम है Credit मैंगो। तो किसी नया एप्लीकेशन है, इस एप्लीकेशन के ऐड आप लोगों को ज़्यादातर फेसबुक पे दिखने को मिल जाएगा। तो वैसे इस एप्लीकेशन पे लोन अप्लाई करने से पहले इस वीडियो को आप लोग जरूर इन तक देखेगा। इस वीडियो के थ्रू आप लोगों को मैं Credit mango loan application की पूरा रियलिटी बताऊंगा कि गाइस इस एप्लीकेशन की तरफ से कितना तक की इंटरेस्ट रेट और सर्विस फ्री आता है और इस एप्लीकेशन की तरफ से कितना तक की लोन कितने दिनों के लिए प्रोवाइड किया जाता है और ये एप्लीकेशन लोन के लिए सेफ एप्लीकेशन है कि नहीं, और गाइस अगर आप लोग इस एप्लीकेशन से लोन लेंगे तो क्या क्या प्रॉब्लम का सामना करना होगा और आप लोगों को इस एप्लीकेशन पे लोन के लिए अप्लाई करना चाहिए या नहीं चाहिए, सब कुछ इस वीडियो के थ्रू आप लोगों को मैं पूरा डिटेल्स में बताऊंगा। तो इस Credit mango loan application को ओपन करने के टाइम पहले इंटरफेस आएगा लॉगिन का। लॉगिन करने के बाद पहले आप लोगों को पैन कार्ड का फोटो और एक सेल्फी फोटो अपलोड करना होगा। पैन कार्ड और सेल्फी फोटो अपलोड करने के बाद कुछ बेसिक इन्फॉर्मेशन फिल करना होगा। बेसिक इन्फॉर्मेशन फिल करने के बाद प्रोवाइड करना होगा emergency contact number. Emergency contact number provide करने के बाद फिल करना होगा bank details. Bank details fill करने के बाद इस टाइप का इंटरफेस आ जाएगा और ये पे आप लोगों को दिखाया जाएगा कि इतना तक की लोन का एलिजिबिलिटी मिल चुका है। तो गाइस सपोज अगर आप लोगों को इस एप्लीकेशन की तरफ से सिक्स थाउजेंड रुपीज़ का लोन का एलिजिबिलिटी मिलता है तो नीचे सर्विस पे देख सकते हो one thousand nine hundred twenty rupees और जी एस टी है सिक्स हंड्रेड रुपीज़। तो गाइस सर्विस फी और जी एस टी कट कर जो लोन अमाउंट बैंक खाते में रिसीव होगा four thousand six hundred eighty rupees और इस एप्लीकेशन की तरफ से टेन वार प्रोवाइड किया जाएगा सिर्फ सेवन डेज के लिए। और नीचे आप लोगों को अप्लाई का ऑप्शन दिखने को मिल जाएगा। तो क्लिक करने के बाद एप्लीकेशन चला जाएगा अंडर रिव्यू पे। तो वैसे भी बात ये कि आप लोग Credit mango loan application पे लोन के लिए अप्लाई करते हैं और आप लोगों का डॉक्यूमेंट्स वगैरह सही है, सिविल अच्छा है, तो आप लोगों को इस एप्लीकेशन की तरफ से लोन मिल जाएगा। बट गाइस इस एप्लीकेशन की इंटरेस्ट रेट और सर्विस भी बहुत ही ज़्यादा है और इस एप्लीकेशन की तरफ से जो टेन प्रोवाइड किया जाता है वो बहुत ही कम है, सिर्फ सेवन डेज के लिए। और गाइस अभी आप लोगों को मैं बताऊंगा कि अगर आप लोग इस टाइप का सेवन डेज वाले लोन एप्लीकेशन से लोन लेंगे तो क्या क्या प्रॉब्लम का सामना करना होगा और सेवन डेज वाले लोन एप्लीकेशन की तरफ से लोन रिपेयरिंग के लिए किस तरीके से हैरेसमेंट और ब्लैकमेल किया जाता है। जैसे कि जब भी आप लोग इस टाइप के सेवन डेज वाले लोन एप्लीकेशन पे लोन के लिए अप्लाई करने के लिए जाते हैं उसी टाइम आप लोगों को काफ़ी सारे परमिशन अलाउ करने के लिए कहा जाता है और आप लोग बिना सोचे समझे सारे के सारे परमिशन को अलाउ कर देते हैं और उसी टाइम ये सब सेवन डेज वाली लोन एप्लीकेशन मोबाइल के डेटा और कॉन्टैक्ट लिस्ट को एक्सेस कर लेता है। फिर गाइस अगर आप लोग इस टाइप के सेवन डेज वाले लोन एप्लीकेशन से लोन लेते हैं तो ड्यू डेट से पहले डिफरेंट डिफरेंट नंबर से कॉल और एसएमएस करके आप लोगों को बहुत तरीके से टॉर्चर और हैरेसमेंट किया जाएगा। और इस टाइप के सेवन डेज वाले लोन एप्लीकेशन क्या कहता है, लोन रिपेयरिंग के लिए कॉन्टैक्ट लिस्ट में जितने सारे नंबर है सारे के सारे नंबर को कॉल करके अब्यूसिव लैंग्वेज यूज़ करता है। और इस टाइप के सेवन डेज वाले लोन एप्लीकेशन लोन रिपेयरिंग के लिए ऐसा भी कहते हैं कि लोन अप्लाई करते टाइम आप लोग जो सेल्फी फोटो अपलोड करते हैं उस फोटो के साथ न्यूड फोटो ऐड करके उस एडिटेड न्यूड पिक्चर को कॉन्टैक्ट लिस्ट में जितने सारे नंबर है सारे के सारे नंबर को सेंड करता है। और साथ ही साथ ऐसे भी कहते हैं कि फोटो के साथ बैड वर्ड यूज़ करके कॉन्टैक्ट लिस्ट में जितने सारे नंबर है जैसे कि फ्रेंड्स, फैमिली मेम्बर, रिलेटिव सबको सेंड करता है। और इस टाइप के सेवन डेज वाले लोन एप्लीकेशन ऐसे भी कहते हैं कि लोन रिपेयर करने के बाद भी अपडेट नहीं करता है, फिर दोबारा लोन रिपेयर के लिए बहुत तरीके से हैरेसमेंट और ब्लैकमेल करता है।
और गाइस मैं आप लोगों को साफ साफ कह देता हूँ कि गाइस इस टाइप का सेवन डेज वाले loan application NBFC registered RBI registered नहीं होता है। इस टाइप का लोन एप्लीकेशन ऐसा कहते हैं कि अपना अबाउट सेक्शन में कोई NBFC registered RBI registered finance company का नाम ऐड कर देता है, ताकि आप लोगों को ऐसा लगे कि इस टाइप का सेवन डेज वाले loan application NBFC registered RBI registered है और आप लोग ये सब लोन एप्लीकेशन पे लोन के लिए अप्लाई करें। और इस टाइप का सेवन डेज वाले लोन एप्लीकेशन आरबीआई का कोई गाइडलाइन फॉलो नहीं करता है। लोन के नाम लोगों से ज़्यादा इंटरेस्ट और सर्विस भी लेता है और बहुत ही कम दिनों के लिए टेन्योर प्रोवाइड करता है, सिर्फ सेवन डेज के लिए। और इस टाइप के सेवन डेज वाले लोन एप्लीकेशन लोन रिपेमेंट के लिए एक ही तरीका का इस्तेमाल करता है, वो होता है हैरेसमेंट और ब्लैकमेल। और इस टाइप के सेवन डेज वाले लोन एप्लीकेशन ऐसा भी कहते हैं कि लोन रिपेमेंट के लिए ड्यू डेट से पहले डिफरेंट डिफरेंट नंबर से कॉल और एसएमएस करता है और बोलता है कि एक एक्सटेंशन अमाउंट पे कर दीजिए, आपका जो टेन्योर डे है और सेवन डेज के लिए इंक्रीज़ कर दिया जाएगा और आगे जाके आप हाफ अमाउंट पे करेंगे तो आपका लोन क्लोज हो जाएगा। फिर के सेवन डेज के बाद आप लोगों को और कॉल और एसएमएस करके लोन रिपेमेंट के लिए बहुत तरीके से हैरेसमेंट और ब्लैकमेल किया जाएगा और आप लोगों को फुल अमाउंट पे करने के लिए कहा जाएगा। तो कैसे ऐसे सेवन डेज वाले लोन एप्लीकेशन की तरफ से बहुत तरीके से स्कैम किया जाता है। तो वैसे इस वीडियो के थ्रू आप लोगों को इस एप्लीकेशन के बारे में पूरा डिटेल्स में बता दिया कि इस एप्लीकेशन की तरफ से कितना तक इंटरेस्ट और सर्विस लिया जाता है और इस एप्लीकेशन की तरफ से कितने दिनों के लिए टेन्योर प्रोवाइड किया जाता है और ये एप्लीकेशन लोन के लिए सेव एप्लीकेशन है कि नहीं। और गाइस अगर आप लोग इस टाइप का सेवन डेज वाले लोन एप्लीकेशन से लोन लेंगे तो क्या क्या प्रॉब्लम का सामना करना होगा, सब कुछ इस वीडियो के थ्रू आप लोगों को मैं पूरा डिटेल्स में बता दिया। और guys credit mango loan application आप लोगों को प्ले स्टोर में अवेलेबल दिखने को नहीं मिलेगा। तो गाइस अभी बात है कि credit mango loan application loan के लिए सेव एप्लीकेशन है कि नहीं। तो इस टाइप का सेवन डेज वाले लोन एप्लीकेशन टोटली अनसेफ और फर्जी होता है। इस टाइप का सेवन डेज वाले लोन एप्लीकेशन आरबीआई का कोई गाइडलाइन फॉलो नहीं करता है। लोन के नाम लोगों से ज़्यादा इंटरेस्ट और सर्विस भी लेता है और बहुत ही कम दिनों के लिए टेन्योर प्रोवाइड करता है, सिर्फ सेवन डेज के लिए। और इस टाइप का सेवन डेज वाले लोन एप्लीकेशन लोन रिपेमेंट के लिए बहुत तरीके से ब्लैकमेल और टॉर्चर करता है। और अगर सेवन डेज वाले लोन एप्लीकेशन की तरफ से लोन रिपेमेंट के लिए किस तरीके से ब्लैकमेल और टॉर्चर किया जाता है, जो मैं ऑलरेडी इस वीडियो के थ्रू आप लोगों को बता चुका हूँ। और गाइस अगर कोई सोच रहा है कि Credit mango loan application से लोन लेके अपना जो भी प्रॉब्लम है प्रॉब्लम को सॉल्व करूँगा, तो गाइस अगर आप लोग इस टाइप का सेवन डेज वाले लोन एप्लीकेशन से लोन लेंगे तो आपका कोई भी प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होगा। अगर आप लोग इस टाइप का सेवन डेज वाले लोन एप्लीकेशन से लोन लेंगे तो आप लोगों को हैरेसमेंट और ब्लैकमेल के अलावा कुछ नहीं मिलेगा। और गाइस अभी आप लोगों को मैं बताऊंगा कि अगर कोई ऑलरेडी इस टाइप का सेवन डेज वाले लोन एप्लीकेशन से लोन लेके फंस चुका है और लोन रिपेमेंट के लिए आप लोगों को बहुत तरीके से हैरेसमेंट और ब्लैकमेल किया जा रहा है, तो इससे बचने का सोल्यूशन क्या है। जैसे कि आप लोग इस टाइप के सेवन डेज वाले लोन एप्लीकेशन से लोन लिया है और लोन रिपेमेंट के लिए आप लोगों को बहुत तरीके से हैरेसमेंट और ब्लैकमेल किया जा रहा है। और गाइस अगर किसी के साथ ऐसा हो रहा है कि आप लोग इस टाइप के सेवन डेज वाले लोन एप्लीकेशन से लोन लिया है, लोन को रिपेमेंट कर चुका है और आपको लोन की ज़रूरत नहीं है, फिर भी विदाउट इन्फॉर्मेशन लोन प्रोवाइड किया गया है और लोन रिपेमेंट के लिए आप लोगों को हैरेसमेंट और ब्लैकमेल किया जा रहा है। जैसे कि लोन रिपेमेंट के लिए एडिटेड न्यू पिक्चर आप लोगों का कॉन्टैक्ट लिस्ट को सेंड किया जा रहा है, लोन रिपेमेंट के लिए आप लोगों का डेटा का मिसयूज़ किया जा रहा है। तो अगर इस स्थिति में आप लोगों को क्या करना चाहिए, इस टाइप का सेवन डेज वाले लोन एप्लीकेशन से आप लोग डरिए मत। इस टाइप का लोन एप्लीकेशन के एक भी पैसा रिपेमेंट मत कीजिए। इस टाइप के सेवन डेज वाले लोन एप्लीकेशन के खिलाफ जाकर एक साइबर क्राइम कंप्लेन और पुलिस कंप्लेन कर दीजिए।
और गाइस कोई भी लोन एप्लीकेशन के खिलाफ ऑनलाइन साइबर क्राइम कंप्लेन कैसे करना होगा, इस वीडियो का डिस्क्रिप्शन पे उस वीडियो का लिंक दिखने को मिल जाएगा। उस वीडियो को देख के आप लोग एक ऑनलाइन साइबर क्राइम कंप्लेन जरूर कीजिए। और गाइस अगर इस टाइप का सेवन डेज वाले लोन एप्लीकेशन लोन रिपेमेंट के लिए आप लोगों का कॉन्टैक्ट लिस्ट को कॉल कर रहा है, कॉन्टैक्ट लिस्ट को आपका एडिटेड न्यू पिक्चर सेंड कर रहा है, तो इस स्थिति में आप लोगों को क्या करना चाहिए, आपका कॉन्टैक्ट लिस्ट में जितने सारे नंबर है सारे के सारे नंबर को बोल दीजिए कि मेरे साथ लोन के नाम स्कैम हो चुका है। अगर लोन रिपेमेंट के रिलेटेड मेरे नाम पर किसी भी तरह की कॉल एसएमएस आए और एडिटेड न्यू पिक्चर सेंड किया जाए तो आप लोग इग्नोर करें। और कैसे आप लोग साथ ही साथ ऐसे कीजिए कि आप जो भी सोशल मीडिया अकाउंट यूज़ करते हैं जैसे कि फेसबुक, व्हाट्सअप, फेसबुक यूज़ करते हैं तो फेसबुक पे एक स्टोरी डाल दीजिए। अगर आप व्हाट्सअप यूज़ करते हैं तो व्हाट्सअप पे एक स्टेटस डाल दीजिए और बोल दीजिए कि मेरे साथ लोन के नाम स्कैम हो चुका है। अगर लोन पेमेंट के रिलेटेड मेरे नाम पे किसी भी तरह की कॉल और एसएमएस आए और कोई एडिटेड न्यू पिक्चर सेंड किया जाए तो आप लोग इग्नोर करें। और साथ ही साथ लोन पेमेंट के रिलेटेड मेरे नाम पे जो भी नंबर से कॉल और एसएमएस आएगा उस नंबर को सीधा जाके ब्लॉक कर दीजिए। और साथ ही साथ आप लोग ऐसा कीजिए कि साइबर क्राइम कंप्लेन करने के बाद जो कंप्लेन कॉपी मिलेगा उस कंप्लेन कॉपी को फेसबुक स्टोरी और व्हाट्सअप स्टेटस पे डाल दीजिए। तो इससे क्या होगा, आपका कॉन्टैक्ट लिस्ट में जितने सारे नंबर है सबको ट्रस्ट होगा कि आपके साथ सच में लोन के नाम स्कैम हुआ है। और गाइस अगर इस टाइप का सेवन वाले लोन एप्लीकेशन की तरफ से लोन पेमेंट के लिए आप लोगों को कॉल और एसएमएस करके बहुत तरीके से हैरेसमेंट और परेशान किया जा रहा है, तो इस टाइप के सेवन वाले लोन एप्लीकेशन की कॉल और एसएमएस से बचने का सोल्यूशन ये कि आप लोग अपना सिम कार्ड को टेन डेज से लेकर ट्वेंटी डेज तक ऑफ कर दीजिए और साथ ही साथ उस नंबर पर अगर व्हाट्सअप अकाउंट हो तो व्हाट्सअप अकाउंट को भी कुछ दिनों के लिए बंद कर दीजिए। यानी कि आप लोग इस टाइप के सेवन वाले लोन एप्लीकेशन की कॉल और एसएमएस को इग्नोर करें। अगर आप लोग ज़्यादा रिस्पॉन्स करेंगे तो और ज़्यादा आप लोगों को हैरेसमेंट और ब्लैकमेल किया जाएगा। और के साथ ही साथ आप लोग ऐसा कर सकते हैं कि ट्रू कॉलर एप्लीकेशन को डाउनलोड करके अननोन कॉल को ब्लॉक कर दीजिए। तो इससे क्या होगा, अननोन नंबर से जो भी कॉल आएगा वो ऑटोमेटिकली काट जाएगा। तो गाइस इस वीडियो के थ्रू आप लोगों को मैं स्टेप बाय स्टेप बता दिया कि गाइस अगर आप लोग कोई भी लोन एप्लीकेशन से लोन लेकर फंस चुका है तो इससे बचने का सोल्यूशन क्या है। कैसे अगर आप लोग इस सोल्यूशन को स्टेप बाय स्टेप फॉलो करेंगे तो आपका जो प्रॉब्लम है हंड्रेड परसेंट सॉल्व हो जाएगा। फिर भी गाइस अगर किसी का प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होता है तो इस वीडियो का डिस्क्रिप्शन में मेरा व्हाट्सअप नंबर दिखने को मिल जाएगा, आप लोग व्हाट्सअप के थ्रू मेरे साथ कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। और गाइस अभी आप लोगों का मन में इस टाइप का सेवन डेज वाले लोन एप्लीकेशन को लेकर काफ़ी सारे सवाल आ सकते हैं। गाइस क्या इस टाइप का लोन एप्लीकेशन आपके खिलाफ लीगल एक्शन ले पाएगा, क्या इस टाइप का लोन एप्लीकेशन की तरफ से लोन रिपेमेंट के लिए रिकवरी एजेंट घर पे आएगा? तो गाइस मैं आप लोगों को बता देता हूँ इस टाइप का सेवन डेज वाले लोन एप्लीकेशन इलीगल होता है। इस टाइप का लोन एप्लीकेशन आरबीआई का कोई रूल्स फॉलो नहीं करता है। इस टाइप का सेवन डेज वाले लोन एप्लीकेशन आपके खिलाफ कोई लीगल एक्शन नहीं ले पाएगा। और इस टाइप का लोन एप्लीकेशन की तरफ से लोन रिपेमेंट के लिए कोई रिकवरी एजेंट घर पे नहीं आएगा। इस टाइप के सेवन डेज वाले लोन एप्लीकेशन लोन रिपेमेंट के लिए कॉल और एसएमएस करके हैरेसमेंट के अलावा कुछ नहीं कर पाएगा। और गाइस अगर इस टाइप के सेवन डेज वाली लोन एप्लीकेशन की तरफ से बाई व्हाट्सअप कोई लीगल नोटिस भेजा जाता है तो आप लोग उस लीगल नोटिस को देख के डरिए मत, क्योंकि इस टाइप के सेवन डेज वाली लोन एप्लीकेशन की तरफ से बाई व्हाट्सअप जो लीगल नोटिस भेजा जाता है वो फेक है। तो गाइस इस टाइप के सेवन डेज वाली लोन एप्लीकेशन आंसर और रिस्की होता है और आप लोग इस टाइप के सेवन डेज वाली लोन एप्लीकेशन से सावधान रहे। और गाइस मेरी तरफ से मैं कभी भी इस टाइप का लोन एप्लीकेशन लोन के लिए रिकमेंड नहीं करते कि आप लोग इस टाइप का लोन एप्लीकेशन पे लोन के लिए अप्लाई करें।
तो गाइस इसीलिए मैं हर बार बोलता हूँ कि फेसबुक इंस्टाग्राम पे कोई भी लोन एप्लीकेशन की ऐड देख के तुरंत जाके उस एप्लीकेशन पे लोन के लिए अप्लाई ना करे। पहले यूट्यूब और गूगल पे जाकर उस एप्लीकेशन की रिव्यू चेकआउट कीजिए और उस एप्लीकेशन की कॉन्टैक्ट डिटेल्स चेकआउट कीजिए कि कॉन्टैक्ट डिटेल्स प्रॉपर्ली वर्क करे कि नहीं, और साथ ही साथ उस एप्लीकेशन की तरफ से कितना तक की इंटरेस्ट रेट और सर्विस दिया जा रहा है और इस एप्लीकेशन की तरफ से कितने दिनों के लिए टेन्योर प्रोवाइड किया जा रहा है, ये सारी चीज़ें चेकआउट करने के बाद ही आप लोग कोई भी लोन एप्लीकेशन पे लोन के लिए अप्लाई करें। और कैसे भी आप लोगों को मैं बताऊंगा कि सेवन डेज वाले लोन एप्लीकेशन से लोन लेने का सेफ तरीका क्या है। तो कि जब भी आप लोग कोई भी सेवन डेज वाले लोन एप्लीकेशन पे लोन के लिए अप्लाई करने के लिए जाएंगे, उसी टाइम उस मोबाइल की पूरा डेटा को क्लियर कर लीजिए। यानी उस मोबाइल पे जितने सारे photo, videos, call history, SMS history, contact list सब कुछ डिलीट कर दीजिए। फिर कैसे आप लोग उस मोबाइल पे फेक डेटा और फेक कॉन्टैक्ट लिस्ट ऐड करके इस टाइप के सेवन डेज वाले लोन एप्लीकेशन पे लोन के लिए अप्लाई कीजिए। फिर कैसे अगर आप लोग लोन के लिए अप्लाई करते हैं और आप लोगों को लोन मिल जाता है और लोन पेमेंट के लिए अगर आप लोगों को हैरेसमेंट और ब्लैकमेल किया जाएगा तो आप लोगों को किसी भी तरह की प्रॉब्लम नहीं होगा। तो गाइस इस टाइप का सेवन डेज वाले लोन एप्लीकेशन आनसेफ और रिस्की होता है और आप लोग इस टाइप का सेवन डेज वाले लोन एप्लीकेशन से सावधान रहे। और गाइस अगर कोई ऑलरेडी इस एप्लीकेशन पे लोन ले चुका है और लोन रिपेमेंट करने के बाद भी ये एप्लीकेशन अपडेट नहीं करता है, फिर दोबारा लोन रिपेमेंट के लिए अगर आप लोगों को हैरेसमेंट और ब्लैकमेल करता है तो आप लोग इस एप्लीकेशन के खिलाफ एक साइबर क्राइम कंप्लेन और पुलिस कंप्लेन कर दीजिए। और गाइस अगर किसी को लोन के रिलेटेड कोई इशूज या कोई प्रॉब्लम होता है, जैसे कि लोन रिपेमेंट करने के बाद भी अपडेट नहीं करता है, फिर दोबारा लोन रिपेमेंट के लिए आप लोगों को हैरेसमेंट और ब्लैकमेल किया जाता है, तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मेरा इंस्टाग्राम अकाउंट का लिंक दिखने को मिल जाएगा। आप लोग इंस्टाग्राम के थ्रू मेरे साथ कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। और गाइस अगर किसी को अर्जेंट पैसे की जरूरत है, ज़्यादा लोन अमाउंट चाहिए तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन पे आप लोगों को काफ़ी सारे आरबीआई रजिस्टर्ड लोन एप्लीकेशन का लिंक दिखने को मिल जाएगा और आप लोग ये सब लोन एप्लीकेशन पे लोन के लिए अप्लाई कर सकते हैं। तो गाइस यही था आज का एक छोटा सा तो गाइस अगर आप लोगों को ये वीडियो अच्छा लगे तो जरूर इस वीडियो को लाइक कीजिए और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। तो गाइस आप लोगों के साथ मुलाकात हो रहा है नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।